तो यह पार्ट 4 है हमारा linear equation with two variables का इसमें मैं आपको identify करना भी बता identify करना तो मैंने आपको बता जिए identify करके पहले बताना है linear equation है या नहीं फिर उसके बाद ABC की value separately बतानी है यह मैं क्यू करवा रहा हूँ यह आगे आपको मानुम बढ़ जाएगा ठीक है तो हमने identification को अलड़ी कर चुक है तो हमने identification को अलड़ी कर चुक है तो हमने बता तो दिया कि हाँ यह linear equation है with two variable yes है ठीक है तो अभी मैं आपको पूछ रहा हूँ कि A की value B की value बताओ क्या होगी जैसे हमारा यह form क्या है AX plus BY plus C यह हमारा form होता है तो पहले तो मैं उपर वादे को अपने form में लिख लेता हूँ 4M plus 3N 12 विदर आएगा तो क्या हो जाएगा minus 12 equals 0 यह मैंने अपने form में लिख लिया यह समझाने में टाइम लग रहा है बट आपने थोड़ी सी अगर practice कर ली तो आप देखते के बदा तो यह linear equation है या नहीं ठीक है यह प्लस भी रहेगा तो प्लस माइनस माइनस हो जाता है इसके लिए माइनस आरा था थिक है आगे सम देखते हैं और आगे बढ़ते हैं second वाला जो था हमारा यह तो नो ही था यह जो है यह भी linear equation नहीं है तो इसको तो हम ABC की value निकाली नहीं सकते जो थार्ड वाला है वो linear equation है ठीक है तो हम इसकी अगर इप इट इस अ लीनियर equation देन फाइंड वैल्यू ओफ ऐसे question आएंगे पहले तो यह question लिख देता हूं root 5 y equals 16 if it is a linear equation then find the value of a b and c हमको पता है हमारा form क्या है ax plus by plus c equal 0 यह हमारा form है सबसे पहले हम अपने form में लिख लेंगे जो भी लिखना है तो a x के बदले तो root 2 x हो जाएगा हमारा minus root 5 y 16 यहां कर क्या हो जाएगा minus हो जाएगा equal 0 हो जाएगा अभी में a और b a b c की value निकाल हुआ आगे जो हमारा topic है वह क्रेमर्स रूल ग्राफिकल मेथट के बार उसमें यह ही आपको आनी चाहिए कि माइनस प्लस कैसे लेना है क्योंकि क्रेमर्स रूल में यही आने वाला है आगे जो हमारा topic है वह क्रेमर्स रूल ग्राफिकल मेथट के बार उसमें यह ही आपको काम है तो इसलिए मैं अभी से ही आपको प्रैक्टिस करा कर रख रहा हूँ चलिए आगे बढ़ते हैं पर 3 कि सम पर आते हैं हम फो पर सम का जो यह तो लिनियर एक्वेशन ही निस तो रुट पूछ रही है ता मैं अपको पूछ रहा हूँ कि एक सम है root 3 x minus 2y equals 12 इसकी पहले तो आप मुझे यह बताओगे कि whether it is a linear equation with two variable or not फिर इसके बाद आप मुझे ABC की value निकाल कर बताओगे तो कैसे करना एक बार वीडियो को pause करके खुदी solve करना then मेरा solution लेखना ठीक है तो सबसे पहरे तो हमारा form क्या कहता है a x plus by plus बार बार इसलिए form लिखा रहा होता कि आपको याद हो जाए तो क्या करूँगा मैं अभी इसके form में लिखूँगा देखो root 3 x minus 2y 12 इदर आ जाएगा इस तरफ तो क्या हो जाएगा minus 12 equals 0 अब compare करना चालू करो a x से compare करूँगा तो a की value तो root 3 आ जाएगी b से compare करूँगा तो देखो यह minus आ रहा है अबर हमारा form प्लस में है तो b की value क्या जाएगी minus 2 cq value क्या हो जाएगी देखो form प्लस में है अबर इदर क्या रहा है माइनस आ रहा है तो cq value minus 12 ठीक है तो अभी के लिए इतना ही इसके आगे इसके बाद हम लोग आएगे तो ठीक है next part में मिलते है thank you very much solve कर लेना pause करके solve करना उसको ठीक है तो confidence आएगा thank you very much